Hello everyone, I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। जैसा कि आपको पता ही है, हम उत्तराखंड पीसीएस और बिहार पीसीएस की सीरीज़ चला रहे हैं और कुछ ही दिनों में यूपी पीसीएस का भी शुरू हो जाएगा क्योंकि उसकी एग्ज़ाम डेट आ गई है। आपका जून में बारह जून को एग्ज़ाम है, है ना। तो हम उससे संबंधित भी एक सीरीज़ चलाएंगे और ये तीन ही कराएंगे हम, सिर्फ बिहार पीसीएस, उत्तराखंड और हो सकता है एमपी का अभी सोचा नहीं है, लेकिन फ़िलहाल ये तीन अच्छे से चल जाएं, जिसमें हम उत्तराखंड में आपका उत्तराखंड स्पेशल कंप्लीट करा चुके हैं और कल ही इसमें उत्तराखंड हिस्ट्री हमने पूरी कर ली है। उत्तराखंड पीसीएस में जितने भी हिस्ट्री के क्वेश्चन आए आपके, वह सभी पूरे हो चुके हैं। अब बारी है उत्तराखंड पीसीएस पे पूछे गए ज्योग्राफी के सवालों की, चाहे वो इंडियन ज्योग्राफी हो या वर्ल्ड ज्योग्राफी की। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन एक सुमेलित नहीं है? ठीक है, नदियां दे रखी हैं और शहर दे रखे हैं। तो गोरखपुर में राप्ती नदी है, सही बात है, आपके योगी जी का क्षेत्र है ना। और लुधियाना में रावी नदी है, ये गलत है, लुधियाना में रावी नहीं सतलज नदी है। ठीक है, जबलपुर में नर्मदा नदी है, सही है। सूरत में ताप्ती नदी है, वेरी गुड। ठीक है, तो एक ही क्वेश्चन गलत है आपका, लुधियाना वाला। लुधियाना में सत रावी नदी ना होकर सतलज नदी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊपरी गंगा नहर का उद्भव स्थान। तो ऊपरी गंगा नहर का जो उद्भव स्थान है वह आपका कहाँ है गाइस? हरिद्वार में है, है ना। इसका निर्माण कब हुआ था? अठारह सौ बयालीस नहर है और ये निर्माण की गई यानी कृत्रिम नहर है और 1842 से 56 के दौरान इसका निर्माण किया गया था। लंबाई है इसकी 340 किलोमीटर और इसकी मुख्य शाखाएं देवबंद, अनुपम शहर, हाथरस आदि हैं। इस नहर का क्रम द्वारा गंगा यमुना दोआब के ऊपरी भाग की कुल सात लाख हेक्टेयर भूमि की सिंचाई होती है इस नहर द्वारा और इससे गेहूं व गन्ना उत्पादन में इस नहर का जो है महत्वपूर्ण योगदान है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा वृक्ष समुद्र तल से सर्वाधिक ऊंचाई पर पाया जाता है? तो देवदार के वृक्ष जो है आपका सर्वाधिक ऊंचाई पर पाया जाता है। कितनी ऊंचाई पर? 2800 मीटर से अड़तीस सौ मीटर, यानी 2800 मीटर से 3800 मीटर की ऊंचाई वाले क्षेत्रों में देवदार के वृक्ष पाए जाते हैं, है ना। इन वनों में पाए जाने वाले वृक्षों की पत्तियां कैसी होती हैं? नुकीली होती हैं। और और भी वृक्ष हैं जो इसी ठंडे इलाके में या इतनी ऊंचाई पर पाए जाते हैं। देवदार हो गया, स्प्रूस हो गया, सिल्वर हो गया, फर, जूनिपर, अल्पाइन, है ना, ये सारे वृक्ष आपके पाए जाते हैं। आगे अगले क्वेश्चन पर चलते हैं।
अगला क्वेश्चन है आपका, नागार्जुन सागर बाँध कहाँ किस पर बना हुआ है? तो कृष्णा नदी पर बना हुआ है ये, है ना। नागार्जुन सागर बाँध परियोजना जो है तेलंगाना राज्य में स्थित है। तेलंगाना जैसा कि आप जानते हैं आंध्र प्रदेश से अलग होकर बना है, तो अब ये तेलंगाना में हो गई है कृष्णा नदी पर। और इसका निर्माण जो है 10 दिसंबर 1955 यानी भारत की आज़ादी के बाद किया गया था पंडित जवाहरलाल नेहरू जी द्वारा। और यह कृष्णा नदी पर 124 मीटर, ठीक है, लंबाई में स्थित है। और इसका शुभारंभ 1967 में हुआ था और नागार्जुन बाँध बनाते समय यहाँ बौद्ध धर्म के अवशेष मिले थे, है ना। और यहाँ कभी बिहार बौद्ध मोनेस्ट्री और एक विश्वविद्यालय हुआ करता था, इसके साक्ष्य मिले हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका खनिज शक्ति संसाधन उद्योग एवं व्यापार। तो भारत का प्राचीनतम विशाल उद्योग कौन सा है? सूती कपड़ा उद्योग, है ना। सबसे प्राचीन उद्योग कौन सा है? सूती कपड़ा उद्योग। 2500 वर्ष पूर्व सिंधु घाटी सभ्यता व हड़प्पा मोहनजोदड़ो की जो खुदाई हुई थी उसमें सूती वस्त्रों के प्रमाण मिले हैं। और 19वीं शताब्दी में भारत के वस्त्र उद्योग की आधुनिक ढंग से स्थापित करने का प्रयास किया गया। और सबसे 1818 में कलकत्ता में पहली मिल खोली गई। वर्तमान में इसके प्रमुख केंद्र कहाँ कहाँ पर है? सूरत है, अहमदाबाद है, मुंबई, कानपुर, इंदौर, है ना, आपके यूपी में कानपुर में है। तो इन सब की स्थापना की गई। फिर उसके बाद जो है और उद्योगों को बढ़ावा दिया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है विश्व का भूगोल टॉपिक है आपका, है ना, वर्ल्ड ज्योग्राफी। पृथ्वी के निकटतम दूरी पर स्थित ग्रह कौन सा है? तो सबसे निकटतम दूरी पर है आपका शुक्र ग्रह, है ना, शुक्र ग्रह। शुक्र पृथ्वी के सर्वाधिक निकट स्थित ग्रह है, संभवतः यह सर्वाधिक गर्म ग्रह है। इस ग्रह को पृथ्वी का जुड़वा ग्रह भी कहा जाता है और यह ग्रह भोर का तारा और संध्या का तारा भी कहा जाता है। शुक्र ग्रह का कोई भी उपग्रह नहीं है। मंगल ग्रह का तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वर्ल्ड के परिप्रेक्ष्य में पूछा गया है कि सदाबहार वर्षावन कहाँ पाए जाते हैं? तो वह आपके कहाँ पाए जाते हैं? ब्राज़ील में, क्योंकि आप जानते हैं तीनों आपकी जो रेखाएँ हैं जो पृथ्वी को बराबर बराबर बांटती हैं, कर्क रेखा, मकर रेखा, है ना, भूमध्य रेखा, ये तीनों ही आपके ब्राज़ील से गुजरती हैं। आई थिंक मकर नहीं गुजरती, और बट ये तीनों रेखाएँ आपके अफ्रीका महाद्वीप से गुजरती हैं। ब्राज़ील से सिर्फ दो, है ना, कर्क और भूमध्य रेखा। चलिए आगे बढ़ते हैं। जब दिन और रात की अवधि बराबर होती है तो सूर्य की किरणें सीधे ही पड़ती हैं। तो कहाँ पड़ती हैं सूर्य की किरणें? भूमध्य रेखा पर, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, और दिन और रात कब बराबर होते हैं? 21 मार्च और एवं 23 सितंबर को सूर्य विषुवत रेखा पर चमकता है। 21 मार्च 23 सितंबर, ओके, रिमेंबर these days. 21 मार्च 23 सितंबर को सूर्य विषुवत रेखा पर चमकता है और इस दिन विश्व के विभिन्न भागों में दिन व रात सेम होते हैं और इसको विषुव डेज यानी विषुव दिवस कहा जाता है। निम्न सागरों में से किस एक का जल सबसे अधिक खारा है? तो वह है आपके मृत सागर का, है ना। और इसमें ना आपका जल घनत्व तो कुछ ज़्यादा ही है। और नेक्स्ट है आपका समताप मंडल में ओजोन परत का कार्य है, तो भूतल पर परावैगनी किरणों, परावैगनी विकिरण ताप को थामना, ये समताप मंडल में ओजोन परत का कार्य है, भूतल पर परावैगनी विकिरण ताप को थामना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विश्व में पहला परमाणु बिजली घर कहाँ स्थापित किया गया था? तो वह आपके रशिया में किया गया था 1954 में। और पहल अब अब वह रशिया है, पहले यूएसएसआर था। तो 27 जून उन्नीस सौ चौवन को यूएसएसआर के ओबनिंस्क न्यूक्लियर, है ना, पावर प्लांट विद्युत ग्रिड के लिए बिजली उत्पादित करने वाला दुनिया का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र बना और इसमें करीब पाँच मेगावाट बिजली का उत्पादन किया गया। ये विश्व में पहला परमाणु बिजली घर है जो कि रशिया में स्थापित किया गया था। तो ये आपके हो गए guys Indian and world geography. I hope आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। And thanks for listening me.